दोन एक्सप्रेस आईना सश्का साथ इसाथ बेल आइकन प्रेस करना बिलकुल मत भोलेगा तो चलिए शुरुआत करते हैं पहली खबर के साथ बताना चाती हूं कि हमारे शास्त्रों में कई ऐसी चीज़े लिखी हैं जिसका पालन हर हिंदु धर्म के इंसान को करना चाहिए और कुछ ऐसी बाते हैं जिनको न करके सबसे पहले हमें बच्पन से ही सिखाया जाता है कि हमें भोजन का अन का सम्मान करना चाहिए अनपूर्णा जो हमारी देवी हैं उनका हमें बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए और साथ हमें ये भी बात कही जाती है और हमें बताई गई है बच्पन से कि खाना खात हो जाते हैं घी हां ऐसा शास्रों में लिखा गया है ुस लिए शुरू से ही हमारे जो बड़े लोग हैं वो हमको खाना खाते वक्त ना बोलने के लिए केहते हैं और साथी साथ बीच में खाना ना छोड़ने के भी हिदायत देते रहे हैं और ये भी कहा गया है कि कुछ लोगों में जिने नाखून खाने की आदत होती है नाखून काटने की आदत होती है वो भी बहुत ही अच्छी आदत नहीं मानी जाती क्योंकि ऐसा माना जाता है शास्तों के अनुसार की मासरस्वती ऐसा करने वालों से रुष्ट हो जाती हैं तो आप जरूर खयाल रखिएगा और कई ऐसी और भी बाते हैं जो आपको यहां Don Express में मैं आपको बताने वाली हूँ उसके लिए आप बने रहे हैं The Don Express की हमारी इस वीडियो के साथ आप The Don Express में हम आपको कई ऐसी बाते बताने वाले हैं जो मानव जीवन से जुड़ी हूई है जी हाँ आज का हमारे ये वीडियो बहुत ही खास हो रहा है और आप देखते जाएए आगे कि आपको क्या-क्या जरूरी चीज़ें जरूरी सूचना हम आपके लिए लेकर आए है जैसे की दूसरी बड़ी सूचना जो मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर आई हूँ वो है कि अकसर देखा जाता है कि कई लोगों को सफर के दौरान जी मिचलाता है या फिर उल्टी जैसी फीलिंग आती है तो उसके लिए कुछ उपाए हैं जो आपके लिए लेकर आए हूँ अगर आप दो लौंग को 30 ग्रम पानी में उबाल कर पिएंगे तो उससे आपका जी मिचलाना खत्म हो जाएगा जी हाँ ऐसा करने से आपका जी नहीं घबराएगा साथी साथ अगर आप खाने से पहले जिहां सफर करने के दोरान अगर कोई ठोस पदार्थ खा रहे हैं तो उसे भी खाने से बचें और साथी साथ गरम खाने से बचें क्योंकि खाने की जो महक होती है उससे भी कई बार लोगों का जी घबरा जाता है और साती सात अगर आप बहुती तेज मसालों का खाना खाने के बाद सफर के लिए निकले हैं तो उसे करने से भी बचें ऐसा करने से आपका सफर अच्छा होगा और आप आराम से अपने घर पहुच सकते हैं या फिर जिस भी जगा के लिए आप रवाना हुए हैं आप आराम स वहां पर अपना सफर कर सकते हैं और एक बात और आपको बताना चाहतीyim कि अगर आप बस या कार में किसी भी जगा में सफर कर रहे हैं तो přिम्चोप अगए करें एरिया के बैठें तो यहाँ एसे करने सबसे पहले आपको बताना चाहती हूँ कि अक्सर हमने नोट किया होगा कि जब भी आपके घर के जो भी पुरुष है वो शेफ करते हैं तो अक्सर अगर ब्लेड लग जाता है तो फिटकरी का इस्तिमाल करते हैं जी हाँ और इसके और भी नायाब फाइदे हैं जो आपको यह पानी के कुले बहुती फाइदे बन रहते हैं साथी साथ अगर आपको पसीने की दिक्कत है तो आप फिटकरी को पानी में घोल कर उस पानी से नहा सकते हैं अपने नहाने के पानी में फिटकरी को डाल सकते हैं और अगर आपके चेहरे पर जुरिया है तो फिटकरी या तो आप गीला करके उसे चेहरे पर मल सकते हैं या फिर उस फिटकरी के पानी से आप मों भी धो सकते हैं तो हुए ना फिटकरी लगाने के कई सारे फायदे अग्दी बार जब भी फिटकरी देखें तो ये नुस्के जो मैंने आपको बताएं हैं वो जरूर याद रखिएगा और अमल में भी लाइएगा अब मैं आपको बताने वाली हूँ लॉंग के टेल के फायदे जी हां हम अकसर कई सारे तेल अपने घर में इस्तेमाल करते हैं कुछ खाने के लिए कुछ लगाने के लिए लेकिन लॉंग का तेल बहुत ही फायदेमन है और कारकर साबित होता है अगर आपके चेहरे पर कील मुहा से हैं तो एलो वीरा जेल में अगर लॉंग की कुछ बूंदे आप मिला लेंगे लॉंग के तेल की तो आपके मुहा से तुरंट गायब हो जाएंगे और साथी साथ अगर लॉंग के तेल को आप पांच मनिट तक नई स्किन आने लगेगी जिहां आपकी जो बीबीजान स्किन है उसमें एक नई उर्जा और नई जाना जाएगी साथी साथ अगर आप सोने से पहले लॉंग का तेल लगाते हैं तो आपके पोर्स में छुपीवी सारी गंद की निकल जाती है और आप आराम से उसकी महक के स साथ भी सो सकते हैं क्योंकि बहुत ही अच्छी महक होती है लॉंग की साथी साथ अगर आप लॉंग को अलग खाने में भी इस्तेमाल करते हैं तो भी यह बहुत फाइदे मंद होता है और सर्दियों के इस मौसम में लॉंग तो और भी कारगर सावित होता है साथी साथ इस जब कोरोना की महामारी है तो लॉंग बहुत ही फाइदे मन्द है अगर आप काड़ा बना रहे हैं तो उसमें लॉंग जरूर डालिएगा क्योंकि वो आपको कोरोना जैसे वाइरस से बचा कर रखेगी तो यह हुए ना लॉंग के कई फाइदे यह बहुत ही गुड़कारी है इसलिए अगले बार जब भी आप लॉंग का तेल इस्तिमाल करें तो इस तरीके से जरूर हमारी यह बाते याद रखेगा कि आप इसको अपने स्किन पर लगा सकते हैं इससे मसाज कर सकते हैं रात को सोने से पहले इसका इस्तिमाल कर सकते हैं एलोविर जल में मिला सकते हैं और खाने में भी इसको खा सकते हैं अक्सर हमने देखा है कि घरों में जब माएं बच्चों का लंच पैक करती हैं तो अकबार में लपेट कर खाना दे देती हैं या फिर आपके दुकानदार के पास जाते हैं गर्बागरम कोई भी सामान खरीदने तो वो खाना आपको अकबार में लपेट के दे देता है चाहें वो समोसा हो कचोड़ी हो या फिर कोई भी सामान हो आपके खाने पीने का लेकिर हमारी वीडियो देखने के बाद आप अगली बार से ऐसा करने से अवश्य वचेंगे क्योंकि हम आपको बताने वाले हैं कि अकबार में खाना लपेटने के क्या-क्या नुकसान है दरसल जो अकबार में प्रिंटिंग इंक होती है जो इस्तिमाल होती है वो बहुत ही खतरनाक होती है एक मानव शरीर के लिए जब भी आप उसमें गरम-गरम खाना पैक करते हैं तो वो इंक आपके खाने में लग जाती है पिघल कर और आपके खाने को बहुत ही खतरनाक बना देती है उसमें ऐसे विशेले तत्वा आजाते हैं जो आपके गुर्दों को और फेफडों को बहुत ही पूल रूप से नुकसान दे सकते हैं साथी साथ अगर आप इंक में लपेट हुआ खाना खा लेते हैं तो वो आपके स्किन को भी बहुत नुकसान करता है और साथी साथ अगर आपको हार्मोनल प्रॉब्लम है तो वो उसको बढ़ावा देगा जी हाँ आपको हार्मोनल प्रॉब्लम भी हो सकती हैं अगर आप वो इंक भरा खाना खा लेते हैं तो अगली बार से जब भी आप गर्मा गर्म खाना कहीं अकबार में लपेटा देखें तो बिलकुल मना कर दीजेगा अपने घर से कोई कपड़ा ले जाईएगा या फिर जो फॉयल पेपर आता है दरसल फॉयल पेपर के लिए भी मना किया जाता है क्योंकि वो ऐलुमीनियम स तो बतनी अरोसा जाय तो वह खतरनाक होता है तो आप कोई ऐसा चीज इस्तिमाल करिएगा जो इतनी घर घर ना हो अगना अगर आप पत्टल करेंगे तो बहुत ही अच्छे होते हैं हमने देखा इस्तिमाल करिए आज हम आपको डॉल एक्स्प्रेस में बता रहे हैं कि डायबिटीज से कैसे बचा जा सकता है और अगर आपको किसी को भी डायबिटीज है तो आपको किस तरीके कब नास्ता करना चाहिए जी हां अकसर लोग मीठे पे कंट्रोल नहीं कर पाती हैं जिसकी टॉफी, चॉकलेट, इत्यादी खाते हैं जिससे उनका शुगर लेवल, आर्टिफिशल शुगर खाने से उनका शुगर लेवल बढ़ जाता है और डायबिटीज जैसी प्रॉब्लम उनके शरीर में घर कर जाती है तो अब आपको बतानी जा रहे हूँ कि अगर आप सुब आपको डायबिटीज से बचाता है और साथी साथ आपका शुगर लेवल कंच्रोल में रखता है अगर आप जूस पीते हैं तो जूस की जगा फ्रॉफल खाई है क्योंकि फ्रॉफल खाने से आपको उसकी शुगर तो मिले का ही जो हानिकारक नहीं होता साथी साथ आपको फ ठाने में पानी की मात्रा बढ़ा देंगे तो यह आपके लिए बहुत ही लापकारी है तो अगली बार जो भी शुगर के मरीज है उन्हीं यह बात याद रखनी चाहिए और मीठे पर कंट्रोल होना चाहिए साथी साथ अगर आप वॉक करते हैं सुबह शाम तो यह आपको और हेल्दी बनाएगा अकसर हमने देखा गया है कि कॉलेज या स्कूल की कैंटीन में या फिर ऑफिस की कैंटीन में अगर आप चाय पीते हैं तो आपको थर्मकोल ग्लासेज में डिस्पोजबल ग्लासेज में वो चाय या कोई भी गरम चीज पर उसी जाती है अगली बार आप उसे भी मना करिएगा उससे भी बचिएगा आप अपना स्टील या कांच का ग्लास साथ में ले जा सकते हैं और उसमें कोई भी गरम चीज पी सकते हैं दरहसल जो थर्मकोल होता है उसके उपर एक वैक्स की लेयर लगाई जाती है जब भी आप गरम चाय दूद या कॉ कोफी उसमें डालते हैं तो वह वैक्स आपके शरीर के अंदर चली जाती है क्योंकि वह पेगल कर आपके अंदर ही जाती है और साथी साथ थर्मकोल के अंदर कुछ ऐसी चीजे होती है जो आपके शरीर को बहुत ही नुक्सान पहुचा सकती है तो इसलिए जब भी आप अक्सर हमने देखा है कि लोग चाए के बहुत शौकिन होते हैं लेकिन ये चाए अगर आप सुबह उठते ही खाली पेट इसका सेवन कर रहे हैं तो ये आपको बहुत नुक्सान देती है जी हां कुछ लोगों को बैटी की आदत होती है खाली पेट वो चाए पीते हैं तो आपको एसिड़ी की प्रॉब्लम हो जाती है जी हां और साथी साथ आपकी सास की नली में और फूट पाइप में जलन करने लगती है वो खाली पेट पी हुई आपकी वो चाए कुछ लोगों के अगर सिर में दर्द होता है अगर तनाव होता है तो वो चाए पीते हैं ऐसा क करने से तनाव और बढ़ जाता है और दिमाग की नसों में जंजनाहट होने लगती है जिसकी वज़े से तनाव आपका बढ़ने लगता है तो आप इस घलत फैमी में बिलकुल ना रहें कि अगर आप चाए पी लेते हैं तो आपको रिलाक्स मिलता है जी नहीं ऐसा बिलकु ही नुकसान हो जाता है तो अगली बार जब भी आप खाली पेट चाए पीए तो बिलकुल ध्यान रखिए गाई यह सारी चीज़े अगर आप चाए पीना चाते हैं तो आप इस सर्वियों के मौसम में ड्राइफ रूट्स ले सकते हैं गर्मियों के मौसम में भी आप भीग बचे उसको बहुत ही चाव से खाते हैं लेकिन आपको बता दूँ कि मौमोस बिलकुल भी हल्डी नहीं होते यह माना गया है रिसर्च में कि जो भी मैदा मौमोस में इस्तिमाल होती है या घर के बनाय हुए की जगा बाजार के छोले बटूरों में इस्तिमाल की जाती है व पर खाने के इतने शौकीन है कि वीक में एक दो बार आप खा लेते हैं तो इसे खाने से बचिए क्योंकि यह आपको डायबेटीज की भी बिमारी दे सकता है जी हां यह बिलकुल सही बात है रिसर्च में माना गया है कि मौमोस के अंदर अगर चिकिन मौमोस की बात कर रही ह अगर आपको जो भी मास इस्तेमाल होता है वो बिलकुल अच्छी गुणवत्ता का नहीं होता जिसे खाने से आपको food poisoning तक हो सकती है इसलिए अगर आप चाहते हैं तो घर में ऐसी चीज़े बनाए और साथी साथ आप तो करोना की महमारी फैली हुई है तो बाहर के खाने से वैसे भी आप बचिये फिलहाल दौन एक्सप्रेस में बस इतना ही आज की हमारी वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही कारगर साबित हो रही होगी मैं ये आवश्य जानती हूँ और जो भी आइस वीडियो को देख रहे हैं अगर वो इन बातों का जो हमने आज आपको बता रखिएगा और कोरोना की महमारी से अपना बचाव भी रखिएगा सेहाबा डेली हंट डेली हो नमस्कार